हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं होली स्पेशल में गुजिया की रेसिपी लेके आया हूँ दोस्तों। और काफ़ी टेस्टी, काफ़ी स्वादिष्ट होती है और होली में सभी के घरों में ये रेसिपी बनती है। तो मैं सोचा क्यों ना मैं भी शेयर करूँ आप लोगों के साथ ये रेसिपी। और ये मावा और सूजी से मैंने बनाया है ये गुजिया और काफ़ी टेस्टी बनी है, काफ़ी स्वादिष्ट बनी है। तो आइए हम लोग देखते हैं, वीडियो को हम एंड तक देखते हैं और देखते हैं कैसे बनेगी ये रेसिपी। तो आइए हम पहले चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं दोस्तों, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। और ये मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया है लिख के, और यहाँ पर भी दे दिया है वीडियो पे। चलिए पहले हम ड्राई फ्रूट को ज़रा सा गर्म करेंगे घी में। तो आधी चम्मच मैंने घी डाला है दोस्तों और इसको थोड़ी देर गर्म करेंगे। तो ये देखिए गर्म हो गया है हमारे ड्राई फ्रूट। तो चलिए एक कटोरी में हम निकाल देते हैं। और ये देखिए उसी कढ़ाई में मैंने नारियल का मुरादा भी गर्म किया है दोस्तों। तो इसको गोल्डन ब्राउन तक हम गर्म करेंगे। इसमें मैंने एक आधी चम्मच घी डाला है। ये मावा करीब 50 ग्राम था दोस्तों। इतना ही गोल्डन ब्राउन हमको चाहिए था। तो ये नारियल का मुरादा हो गया है गोल्डन ब्राउन। चलिए अब हम सूजी को भी इसी तरह गर्म कर लेते हैं। आ, इसको ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करेंगे, बस थोड़ी देर पकने देंगे एक चम्मच घी के साथ। और ये देखिए काफ़ी पका दिया है। चलिए इसे भी निकाल देते हैं। और ड्राई फ्रूट ठंडे हो गए हैं तो काट लेते हैं, तो चॉपिंग कर लेते हैं अच्छे से। क्या है, पका के काटने में ज़्यादा आसान रहता है दोस्तों। तो ये देखिए एकदम महीन हम कटिंग करेंगे, अच्छे से चॉपिंग करेंगे जिससे गुजिया में खाते समय ज़्यादा बड़े पीसेस में ना मिले ड्राई फ्रूट। और ये सूजी, ड्राई फ्रूट, एक कटोरी शक्कर मैंने पीसा है और ये नारियल का मुरादा। ये वाइट खोवा हम लेके आए हैं मार्केट से, एक पाव है ये खोवा और काफ़ी टेस्टी बनती है वाइट खोवा से गुजिया। तो इसको ज़्यादा हम पिघलाएंगे नहीं, जैसे हल्का पिघलना स्टार्ट होगा तो हम इसमें चीज़ें सारी ऐड करेंगे जो भी हमने गरम की थी अभी। तो ये देखिए हल्का गरम हो गया है खोवा। अब हम इसमें चीज़ें ऐड करना शुरू करते हैं। तो पहले हम इलायची पाउडर ऐड कर देते हैं पिसा हुआ, इसको भी मिक्स कर देते हैं।
अब हम इसमें ड्राई फ्रूट जो हमने चॉपिंग किया था वो डालेंगे। इसके बाद नारियल। अब इसके बाद हम गैस को हम पहले इसको मिक्स करेंगे, फिर गैस को हम बंद करेंगे। उसके बाद हम चीनी इसमें पिसी हुई मिक्स करेंगे। तो इसको हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पहले चीनी को आप दोस्तों खड़ी चीनी भी आप डाल सकते हैं, लेकिन वो पहले ही डाले जब गरम गरम। मैं ये सारी चीज़ें गरम पे ही डाल रहा हूँ। और ये देखिए सूजी भी हमने गरम खोबे पे ही डाला है। तो ये सारी चीज़ें आपको गरम खोबे पे ही डालना है, लेकिन गैस बंद करके। तो इस ये देखिए अच्छे से तैयार हो गया है गुजिया का मसाला। अब हम इसे भरेंगे गुजिया में। और ये देखिए एकदम परफेक्ट रेडी हुआ है। तो चलिए अब हम डो तैयार करते हैं। तो दो कटोरी मैदा हम ले रहे हैं। चलिए अब हम घी मिला देते हैं। घी थोड़ा ज़्यादा मिलाएंगे दोस्तों। और अच्छे से देखिए मिक्स करेंगे पहले हम डो को। और बॉल बना के देखेंगे बॉल बन रही है या नहीं बन रही है। तो अगर बॉल नहीं बनेगी तो हम घी को और ज़्यादा डालेंगे। बॉल देखिए बन रही है, तो मतलब घी हमने परफेक्ट डाला है। अब चलिए एक गिलास पानी हमने लिया है, ज़रा ज़रा सा पानी ऐड करेंगे। हालांकि ये चीज़ मैं सलोनी वाली रेसिपी में भी आपको दिखाया हूँ, बस उसमें उस डो में नमक और करायल मैंने मिक्स किया था, और इसमें मैं नमक और करायल नहीं मिक्स कर रहा हूँ, क्योंकि ये गुजिया के लिए हम मसाला डो तैयार कर रहे हैं। तो ये देखिए हमारा डो तैयार हो गया। तो एक प्लेट से हम पहले ढक देते हैं कुछ देर के लिए, जब तक ये भी ठंडा हो जाएगा और ये भी ठंडा हो जाए। ये भी देखिए कितना मुलायम हो गया। ये कटर, गुजिया कटर। तो पहले हम लोइयों को तोड़ लेते हैं। अब लोई बना लेते हैं। करीब 25-30 गुजिया बनेगी। और ये देखिए इस तरह बेल लेंगे गुजिया को, पहले लोई को।
अब चलिए हम गुजिया के खांचे में लगाते हैं। ये गुजिया के खांचे में हम ले लिए हैं। अब साइड से पानी हम लगाएंगे किनारे किनारे, जितने में पैक हो गई। अब चलिए हम गुजिया का मसाला डालेंगे और इसको बंद करेंगे। ज़्यादा लगे तो पहले ही निकाल लें। ये इस तरह बंद करेंगे, ज़रा सा दबाएंगे। इसके बाद हम बाकी मैदा निकाल देंगे साइड से। और ये देखिए गुजिया बन गई है। और मान लीजिए थोड़े जैसे कोई छोटा सा कोना खुला दिखे तो इस तरह हाथ से आप दबा दें, वो भी पैक हो जाएगा। और ये देखिए एकदम परफेक्ट गुजिया बनी है। इसी तरह हम दूसरी भी बनाएंगे। काफ़ी इजी रेसिपी है दोस्तों, आप लोग ज़रूर बनाइए और इस इस होली में ज़रूर बना के ट्राई करिए। मुझे तो बहुत इजी लगी, तो मैं अब हर फेस्टिवल में बना सकता हूँ। तो चलिए ये सारी गुजिया हमने रेडी कर ली है। चलिए अब हम फ्राई करेंगे। तो देखिए ऑयल हमारा गर्म हो गया है। तो अब एक एक करके ढेर सारी गुजिया एक साथ डालेंगे, जिससे जले ना, ख़राब ना हो। तो पहले मैंने हाई बीम किया था, अब मैंने लो बीम कर दिया है। आपको यही प्रोसेस दो तीन बार करनी है और आपकी गुजिया काफ़ी अच्छी टेस्टी गुजिया बन जाएगी। ये एक ट्रिक होती है दोस्तों, पहले हाई बीम रखना है तेल को, फिर जब आप चीज़ें डाल दें तो लो बीम कर दीजिए, और जब हल्का वो पकने लगे और तेल लगे ठंडा हो रहा है तो फिर हाई बीम कर दीजिए। तो ये प्रोसेस आपको करनी है। और कोई दोस्तों देखिए इसमें फ्राई करते समय ये ज़रूर ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर कोई गुजिया खुली दिखे तो तुरंत आप निकाल लीजिए, और या फिर तेल में क्योंकि फैल जाएगा तो जो मावा हमने मतलब जो हमने चीज़ें डाली है, जो भी मसाला हमने गुजिया का डाला है, वो सारी गुजिया में लग जाएगा, काफ़ी बेकार टेस्ट कर देगा, इसलिए पहले ही निकाल लें। तो मेरी गुजिया एक भी अभी तो नहीं खुली है, और अगर खुलती है तो फिर हम उसे निकाल लेंगे। और कोई कोई गुजिया दोस्तों बहुत परेशान करती हैं, एक साइड ही पलटी रहती हैं, उसको दूसरे साइड पलटाने में वो बार बार उसी साइड आ जाती है, तो उसको आप करछुली की मदद से थोड़ी देर दबाए रहें। तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गई है हमारी गुजिया। अब हम इसे आराम से, ये देखिए एक गुजिया बहुत परेशान कर रही है, तो इस तरह पकाना है हमको।
धीमी आंच में पकाने से ये अच्छे से अंदर तक पकेगी दोस्तों गुजिया। तो आपको धीमे आंच में पकाना है गुजिया को। तो हमारी गुजिया तो पक गई है और इसी तरह हम सारी गुजिया को पकाएंगे। इसे थोड़ी देर और पकाएंगे एक गुजिया। तो ये देखिए हमारी गुजिया पक गई हैं सारी और देखिए कितनी सुंदर लग रहा है, मुंह में तो पानी आ रहा दोस्तों। तो मैं तो चलिए तोड़ के दिखाता हूँ कितनी करारी और अंदर से कितनी अच्छी बनी है और मीठा कैसा है। चलिए अब हम देखते हैं। तो ये देखिए कितनी टेस्टी और कितनी सुंदर लग रही है देखने में और खाने में देखते हैं क्रंची भी अच्छी बनी है। ये देखिए कितनी कुड़कुड़ी बनी है और अच्छे से पकी है और मसाला भी परफेक्ट डला है और काफ़ी अच्छी बनी है। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं दोस्तों। लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट ज़रूर करें दोस्तों और प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और वीडियो को लास्ट तक वॉच करें। नेक्स्ट वीडियो हम जल्द से जल्द लेके आएंगे, आप लोग चैनल में बने रहें दोस्तों।